नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Electrical Engineering में। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे डीसी मशीन को कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, the function of the commutator in DC machine is, यानी डीसी मशीन में कम्यूटेटर का क्या काम होता है। तो ध्यान रखेंगे डीसी मशीन में जो है कम्यूटेटर, ठीक है, तो याद रखेंगे डीसी जनरेटर में क्या फंक्शन होता है, ठीक है, डीसी जनरेटर और डीसी मोटर में क्या फंक्शन होता है, ठीक है, दोनों चीज़ों को समझते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे डीसी जनरेटर में, तो ध्यान रखेंगे डीसी जनरेटर में मैकेनिकल रेक्टिफायर, मैकेनिकल रेक्टिफायर की भांति कार्य करता है। और बात की जाए डीसी मोटर में तो मैकेनिकल इन्वर्टर की तरह कार्य करता है, मैकेनिकल इन्वर्टर की तरह कार्य करता है। अब देखिए मैकेनिकल रेक्टिफायर आप सभी लोगों को पता है, रेक्टिफायर क्या होता है, एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, एसी टू डीसी। और आप सभी लोगों को पता है इन्वर्टर क्या करता है, डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। तो देखिए function of commutator in DC machine, तो अभी ये कंफर्म नहीं किया है कि डीसी जनरेटर की बात की जा रही है कि डीसी मोटर की बात की जा रही है, ठीक है। तो ऑप्शन से ये कंफर्म हो रहा है, दो ऑप्शन में आपको कंफ्यूजन हो सकता है। पहला option alternating current into direct current, और चौथा ऑप्शन दे रखा है alternating voltage into direct voltage. तो ध्यान रखेंगे मित्रों, जब वोल्टेज ऑप्शन में दे रखा होगा तो वोल्टेज वाला आंसर लगाएंगे, ठीक है, alternating voltage to direct voltage. अगर ये ऑप्शन में नहीं रहेगा तो पहला वाला टिक कर देंगे, alternating current into direct current. अगर ऑप्शन में जो है alternating voltage to direct voltage दे रखा होगा तो यही लगाएंगे, ठीक है। और ध्यान रखेंगे मित्रों, यहाँ पे जो डीसी मिलेगा वो कैसा डीसी मिलेगा, प्योर डीसी नहीं होगा, वो कैसा मिलेगा, पल्सेटिंग डीसी, ठीक है, इन चीज़ों को ध्यान रखेंगे। कम्यूटेटर किससे बना होता है, तो कॉपर सेगमेंट से बना होता है। नेक्स्ट देखते हैं। तो फ्रेंड्स सभी लोगों से रिक्वेस्ट है Telegram channel पर जुड़ जाइए, वहाँ पर जो है एमसीक्यू जो है प्रैक्टिस होता है, और चैनल को भी Subscribe कर लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following generator are used in arc welding. तो मित्रों हमने ये इस क्वेश्चन को कई बार बता चुका है, आर्क वेल्डिंग में क्या होता है, ठीक है, आर्क वेल्डिंग में जो है डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर यूज किया जाता है, डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर यूज़ किया जाता है। आपसे पूछेंगे डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर ही क्यों यूज़ किया जाता है, तो ध्यान रखेंगे is not damaged, is not damaged by short circuit. Short circuit से डैमेज नहीं होता है कौन, डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर, ठीक है। और इसी वजह से जो है इसको क्या है, आर्क वेल्डिंग में यूज़ किया जाता है डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर। ध्यान रखेंगे डी इसका आंसर होगा, डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Maximum power will be developed when the back EMF is. इस क्वेश्चन को भी मैंने बहुत बार करवा चुका है, प्रूफ भी किया है, तो ध्यान रखेंगे इसको जो है back EMF is equal to half क्या होगा, सप्लाई वोल्टेज, ठीक है। इस कंडीशन में जो है मैक्सिमम पावर के कंडीशन में होगा, ठीक है, आपका मोटर, ठीक है। Back EMF is equal to half supply voltage, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। Back EMF is equal to half supply voltage, तो बी वाला आंसर होगा हाफ सप्लाई वोल्टेज। ईबी जो होगा बैक ईएमएफ, ईबी को क्या बोलते हैं, back EMF half supply voltage यानी V by two. Next question देखते हैं। No load saturation characteristics are plotted between, यानी नो लोड सैचुरेशन कैरेक्टरिस्टिक्स किसके बीच प्लॉट किया जाता है। तो ध्यान रखेंगे मित्रों जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है, ध्यान रखेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है, ये जो है डीसी जनरेटर में जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, जनरली तीन कैरेक्टरिस्टिक्स हम पढ़ते हैं, और ये होता है आपका ओसीसी यानी ओपन सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स, और एक होता है आपका इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक्स, और एक होता है आपका एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है। ध्यान रखेंगे ओपन सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स को जो है no load, no load characteristics भी कहते हैं, और इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक्स को जो है टोटल कैरेक्टरिस्टिक्स भी कहते हैं। और ओसीसी का एक और नाम है, इसको कहते हैं मैग्नेटाइजेशन, ठीक है। क्या ध्यान रखेंगे, मैग्नेटाइजेशन, मैग्नेटाइजेशन, मैग्नेटाइजेशन कैरेक्टरिस्टिक्स, मैग्नेटाइजेशन कैरेक्टरिस्टिक्स भी कहा जाता है। तो ध्यान रखेंगे ओसीसी जो बनाया जाता है वो नो लोड वोल्टेज यानी ई नॉट और फील्ड करंट IF के बीच में होता है। तो इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, नो लोड वोल्टेज और फील्ड करंट के बीच में ओसीसी, इसी को जो है नो लोड कैरेक्टरिस्टिक्स बोलते हैं या मैग्नेटाइजेशन कैरेक्टरिस्टिक्स भी बोलते हैं। बात की जाए इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक्स या टोटल कैरेक्टरिस्टिक्स की, ये जो है ई और आईए के बीच में। ई का मतलब होता है आपका इंड्यूस्ड ईएमएफ और आईए मतलब आर्मेचर करंट के बीच में ग्राफ होता है कौन सा, इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक्स या टोटल कैरेक्टरिस्टिक्स। बात करी जाए एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स की, तो एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स वी यानी टर्मिनल वोल्टेज और लोड करंट के बीच में जो ग्राफ होता है वो एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स का होता है। तो ये तीनों बात ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो इसमें नो लोड सैचुरेशन कैरेक्टरिस्टिक्स बोला है, तो नो लोड वोल्टेज यानी ई नॉट और I F यानी फील्ड करंट के बीच में होगा। ए वाला ही क्या होगा हमारा आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following motor is suitable for driving cranes, hoist, centrifugal pumps, conveyor belts etcetera. तो ध्यान रखेंगे मित्रों, जो आपका क्रेन और हॉस्ट के लिए है वो आपका सीरीज मोटर यूज करते हैं, और सेंट्रीफ्यूगल पंप के लिए आपका शंट मोटर यूज करते हैं, कन्वेयर बेल्ट के लिए सीरीज मोटर। तो ध्यान रखेंगे ये जो है आपका सेंट्रीफ्यूगल पंप, इसके लिए शंट मोटर यूज़ करते हैं। ध्यान रखेंगे डीसी शंट मोटर यूज़ किया जाता है सेंट्रीफ्यूगल पंप के लिए। अब देखिए ये जो है क्वेश्चन बना दिया गया है, ठीक है। अब इसमें एक ही ऑप्शन में लगाना है तो मजबूरी में क्या लगा देंगे, आपका क्रेन भी दे रखा है, हॉइस्ट भी दे रखा है, कन्वेयर बेल्ट, तो जो है एप्लीकेशन ज़्यादा सीरीज वाला मैच कर रहा है इसलिए इसको जो है सीरीज वाला लगा देंगे, ठीक है, आंसर में। और वैसे जान जाइए जो सेंट्रीफ्यूगल पंप है वो शंट मोटर जो है यूज़ किया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The brush contact losses in a DC machine is, ठीक है, तो ब्रश कॉन्टेक्ट लॉसेस जो डीसी मशीन में होता है उसके बारे में पूछ रखा है। तो आप सभी लोगों ने ईडी करंट लॉसेस या जो है हिस्टेरिसिस लॉसेस, इन सभी लॉसेस के बारे में सुना होगा। तो सभी लॉसेस किस में होते हैं, वॉट में होते हैं, ठीक है, इसलिए ये भी जो ब्रश में होने वाला जो लॉस होगा वो भी किस में होगा, वॉट में ही होगा। तो चलिए मान लेते हैं पी बी डी यानी ब्रश में होने वाला लॉस, ये क्या होगा, P is equal to V into I होता है। वी बी डी into I A, ठीक है। आई ए क्या है, आर्मेचर करंट। तो ध्यान रखेंगे ब्रश में होने वाला ये लॉस है। अगर ध्यान रखेंगे इस चीज़ को, जब ब्रश में होने वाला लॉस अगर जो है वोल्टेज ड्रॉप जो होता है, ब्रश में जो है होने वाला जो लॉस है, जो वोल्टेज ड्रॉप के रूप में होता है, अगर नहीं दे रखा है तो उसको जनरली कितना लेते हैं, दो वोल्ट ले लेते हैं, ठीक है। कितना लेते हैं, टू वोल्ट ले लेते हैं, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। अब आप खुद देख लीजिए जो ब्रश ड्रॉप है, जो ब्रश लॉस है, वो किसके प्रोपोर्शनल में है, वो जो है आपका करंट के प्रोपोर्शनल में है। तो आंसर क्या होगा, directly proportional to the current. D वाला हमारा आंसर होगा directly proportional to the current, ध्यान रखेंगे। और ब्रश जो होते हैं आप सभी लोगों को पता होगा किसके बने होते हैं, कार्बन के बने होते हैं। और आपसे पूछा जाए कार्बन के ही क्यों बने होते हैं, क्योंकि ये क्या होता है, सॉफ्ट मटेरियल होता है, ठीक है, सॉफ्ट मटेरियल होता है, ध्यान में इस चीज़ को रखिएगा, ठीक है। सॉफ्ट मटेरियल का बना होता है। और आप सभी लोगों को पता होगा कार्बन का जो टेम्परेचर कोएफिशिएंट होता है वो क्या होता है, नेगेटिव होता है। इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। The field control of a DC shunt motor gives, ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान से समझिएगा। देखिए एक होता है आपका torque is equal to, torque is directly proportional to phi into I A, ठीक है, ये सभी लोगों को पता होगा। और पावर इज इक्वल टू होता है E B into I A, ठीक है, ये पावर होता है। अब यहाँ मित्रों ध्यान से देखिएगा, फील्ड कंट्रोल में आप सभी लोगों को क्या पता है, फील्ड कंट्रोल मेथड में क्या करते हैं, फ्लक्स को कम करते हैं। तो मित्रों यहाँ जो फ्लक्स को कम करेंगे तो जो हमें टार्क मिलेगा वो क्या कांस्टेंट टॉर्क मिलेगा कि वेरिएबल टॉर्क मिलेगा, बिल्कुल वेरिएबल टॉर्क मिलेगा, ठीक है। जब फ्लक्स चेंज हो जाएगा तो वेरिएबल टॉर्क मिलेगा, ठीक है। और ध्यान रखेंगे इसमें कहीं फ्लक्स आ रहा है, बिल्कुल नहीं आ रहा है, यानी कांस्टेंट हमें क्या मिलेगा, पावर मिलेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, जो फील्ड कंट्रोल मेथड होता है वो वेरिएबल टॉर्क और कांस्टेंट पावर ड्राइव के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। ध्यान रखेंगे इस चीज़ को, कांस्टेंट पावर के लिए, ठीक है, जो है फील्ड कंट्रोल जो मेथड है, फील्ड कंट्रोल जो ड्राइव है, किसके लिए, कांस्टेंट पावर ड्राइव में इसका यूज करते हैं। कांस्टेंट पावर ड्राइव मतलब कांस्टेंट किलोवाट, किलोवाट का मतलब क्या होता है, पावर ही तो होता है। आंसर क्या होगा, बी वाला, कांस्टेंट पावर ड्राइव। और कभी-कभी देखिएगा ऑप्शन में वेरिएबल ड्राइव भी दे देगा, constant power and variable torque drive, ठीक है। ध्यान रखेंगे इस चीज़ों को, दोनों चीज़ बता दिया गया है। और देखिए मित्रों एक और चीज़ होता है, एक होता है आपका आर्मेचर कंट्रोल, ठीक है, एक ये भी चीज़ ध्यान रखेंगे, आर्मेचर कंट्रोल।
तो देखिए आर्मेचर कंट्रोल में क्या होता है, यहाँ पे देखिए कांस्टेंट पावर है तो यहाँ पे क्या होता है, कांस्टेंट, कांस्टेंट टॉर्क और वेरिएबल पावर। तो ध्यान रखेंगे कांस्टेंट टॉर्क और वेरिएबल पावर ड्राइव के लिए आर्मेचर कंट्रोल का यूज़ करते हैं, ठीक है। Constant torque variable power drive के लिए आर्मेचर कंट्रोल और जो है कांस्टेंट पावर वेरिएबल टॉर्क के लिए फील्ड कंट्रोल, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, in DC machine the shape of magnetic flux distribution is, ठीक है। डीसी मशीन में जो है मे, मेन फील्ड फ्लक्स डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, शेप कैसा होता है, इसका ध्यान रखेंगे मित्रों, इस चीज़ को मैंने बताया हुआ है। मेन फील्ड फ्लक्स डिस्ट्रीब्यूशन का जो शेप पूछे वो कैसा होता है, तो ध्यान रखेंगे ये जो है फ्लैट टैप्ड होता है, फ्लैट टैप्ड होता है, ध्यान रखेंगे मित्रों ये कैसा होता है, फ्लैट टैप्ड, या इसी को जो है ट्रैपेजॉइडल बोलते हैं, ट्रैपेजॉइडल, ठीक है, फ्लैट टॉप्ड या ट्रैपेजॉइडल बोलते हैं, या इसी को जो है मित्रों क्या बोल सकता है, इंड्यूस्ड ईएमएफ भी बोल सकता है। इंड्यूस्ड ईएमएफ का जो है जो शेप कैसा होता है इंड्यूस्ड ईएमएफ का, तो ध्यान रखेंगे वो भी क्या होता है, ये भी जो है फ्लैट टैप्ड ही होता है। और एक और बात ध्यान रखेंगे, armature MMF, armature MMF, armature MMF का जो शेप होता है कैसा होता है, तो ध्यान रखेंगे ट्राई एंगुलर, ट्राइंगुलर होता है, ठीक है, ट्राई एंगुलर शेप होता है मित्रों, ध्यान रखेंगे इस चीज़ का, ट्राइंगुलर शेप होता है। तो आप सभी लोगों को पता होगा ट्राइंगुलर कैसा होता है, कुछ जो है इस प्रकार का शेप होता है, ठीक है। और जो फ्लैट टॉप्ड होता है वो कैसा होता है, तो कुछ इस प्रकार का, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, dummy coils are used for, यानी डमी का कॉइल्स का यूज़ क्यों करते हैं। देखिए नाम से ही पता चला है डमी, डमी का मतलब होता है कुछ नहीं, इसमें इसका कुछ काम नहीं होता है। डमी, डमी कॉइल का बस एक ही काम है, मैकेनिकल बैलेंस प्रोवाइड करना। ऐसा नहीं है कि आप all of the all options are correct देखें तो ऑल ऑप्शंस आर करेक्ट हमेशा ही हो जाएगा, तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। डमी कॉइल मैकेनिकल बैलेंसिंग के लिए ही केवल यूज़ होता है, ठीक है, और कोई जो है इसका काम नहीं है इफिशियंसी को इंक्रीज करना, आर्मेचर रिएक्शन को कम करना, ये सारा काम नहीं है। तो आप सभी लोगों को पता होगा आर्मेचर रिएक्शन कैसे कम करते हैं, तो कंपनसेटिंग इंटरपोल जो है ब्रश शिफ्टिंग वगैरह से करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Brushes in DC machines are normally placed electrically in, ठीक है, डीसी मशीन में जो ब्रशेस होते हैं वो कहाँ पे प्लेस किए जाते हैं, तो इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, ये कहाँ प्ले, प्लेस किए जाते हैं, इंटरपोलर रीजन में, ठीक है। Brushes in DC machines are normally placed electrically in interpolar region. Brushes के बारे में और चीज़ें बता दे रहे हैं। जो ब्रश होता है आप सभी लोगों को बताए थे, जो है ये किसका बना होता है, कार्बन का बना होता है। कार्बन का टेम्परेचर कोएफिशिएंट कैसा होता है, नेगेटिव होता है। और जो अगर मान लीजिए आपने जो ब्रश है ये कॉपर का बना दिया तो क्या होगा, स्पार्किंग जो है क्या होगा, स्पार्किंग, स्पार्किंग एट ब्रशेस, यानी ब्रशेस पर स्पार्किंग क्या होगा, बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे ब्रशेस पे स्पार्किंग क्या होगा, बहुत ज़्यादा होगा। और एक और बात ध्यान रखेंगे, जो ब्रश होते हैं वो क्या है, ठीक है, जस्ट, जस्ट ध्यान रखेंगे, just ahead of M N A, M N A के जो है, जो है एम एन ए के जो है ध्यान रखेंगे इस चीज़ को, just ahead of M N A, यानी एम एन ए के ठीक पहले ही लगाते हैं, ठीक है। अगर ऑप्शन में ऐसा नहीं दी रखा हो तो आप एम एन ए ही लगा दीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा एम एन ए से पहले लगाते हैं, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। जो ब्रशेज होते हैं वो एम एन ए से लगाते हैं थोड़ा सा पहले, अगर जी जो है एम एन ए ही दे रखा होगा तो एम एन ए भी लगा सकते हैं, ठीक है, अगर just ahead of M N A ना दे रखा हो तब, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आपका कोई सवाल और सुझाव हो तो नीचे कमेंट कीजिए, और जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर जुड़ जाइए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।